नमस्कार दोस्तों मैं आप सभी का चिर परीचित दोस्तों पस्थित हूँ आप सभी की सेवा में एक बहुत पूर्ण जानकारी को ले करके जहां आए आज हम सभी कनेर के फूल के बारे में जानते हैं ये एक ऐसा फूल है जो हर जगह बहुत ही आसानी से मिल जाता है यहां त देखा जा सकता है यह सदा हरित जारी है जो हिमाले में नेपाल से लेकर पश्चिम के कश्मीर तक गंगा के उपरी मैदान और मध्य प्रदेश में बहुतायत मात्रा में पाई जाती है अन्य प्रदेशों में यह कम पाई जाती है परंतु संपूर भारत में अपने पूल के लिए यह दिन प्रति दिन लोग प्रियता प्राप्त कर रहा है यह चार दि़ारी के किनारे या बाग में उगाया जाता है कनेर के फूलों के गुच्छे मई से अक्टूबर तक भोतायत में खिलते रहते हैं इसे रेगिस्तान का गुलाब भी कहते हैं कनेर का पोध लंबे एक इन चोड़े और नोकदार होते हैं पीले कनेर के पोधे के पत्ते हरे चिकने चमकिले और छोटे होते हैं लेकिन लाल कनेर और सफेद कनेर के पोधे के पत्ते रूखे होते हैं कनेर के पोधे को अलग-अलग स्थान पर अलग-अलग नाम से जाना जाता है हम आपको वो नाम भी बता देते हैं क्योंकि हो सकता है कि आप में से बहुत सारे ऐसे लोग हूँ जो दूसरी जगह के हूँ या अलग-अलग प्रांत के हूँ तो उनको पता नहीं चल पाता है कि किस लेंग्वेज में क्या नाम है तो कनेर से सायद आप न जानते हूं इसे इसलिए हम अलग-अलग लेंग्वेज में इसके सबसे पहले नाम बता देते हैं जैसे कि इसे संस्कृत में हम अश्व मारक, शतकुंब, हैमार, करवीर कहते हैं हिंदी में कनेर, कनेला कहते हैं मराथी में कनेहेर, बेंगोली में करवी, अर्भी में दिफली, पंजाबी में कनीर, तेल सफेद कनेर का प्रियोग ही सबसे अधिक होता है कनेर के पेण को कुरेदने या तोड़ने से एक सफेद द्रव्य निकलता है जिसका प्रियोग और शधी के रूप में किया जाता है कुछ लोगों का मानना है कि कनेर के पेण इतने जहरीले होते हैं कि साप भी इसके आसपास न यह कुष्ट, तवचारोग, घाव, खुजली, कीड़े, बुखार, पामा, घर्मी, वातरोग, लकवा एवं उपदंश रोग को दूर करता है इसका प्रियोग कुट्टे के जहर को उतारने और आखों के रोग दूर करने के लिए भी किया जाता है आईए जानते हैं इसके वि अलावा फोड़े फूंसियों पर कनेर के लाल फूलों को पीश कर लेप बना लें और यह लेप फोड़े फूंसियों पर दिन में दो से तिन बार लगाएं इससे फोड़े फूंसिया जल्दी ठीक हो जाते हैं इसके अलावा दाद के लिए कनेर के जड़ को सिरके में पीश कर दाद पर दो से तिन भार नियमित लगाने से दाद रोग ठीक होता है कनेर के पत्ते, आउला का रस, गंधक, सरसों का तेल और मिठ्टी के तेल को मिला कर मलहम बना लें इस मलहम को दाद पर लगाने से दाद खत्म होता है लाल्या सफेद फूलों वाली कनेर की जड़ को गाई के पिशाब में घिस कर लगाने से दाद ठीक होता है इसका लेप बवासीर एवं कुष्ट रोग को ठीक करने के लिए भी किया जाता है साप बिच्छू का जहर जिहां सफेद कनेर की जड़ को घिस कर डंक पर लेप करने या इसके पत्तों का रस पिलाने से साप या बिच्छू का जहर उतर जाता है इसके अलावा अगर आप हरदय शूल से परिशान हैं तो कनेर के पोधे की जड़ की च्छाल की 100-200 मिली लिटर की मात्रा को भोजन के बाद खाने से हरदय की वेदना कम हो जाती है बवासीर रोग में कनेर और निम के पत्ते को एक साथ पीस कर लेप बना ले इस लेप को बवासीर के मसो पर प्रती दिन 2-3 बार लगाएं इससे बवासीर के मस सूख कर जड़ जाते हैं कनेर की जड़ को ठंडे पानी के साथ पीस कर दस्त के समय जो अर्ष यानि की बवासीर बाहर निकलाते हैं उन पर लगाएं इससे बवासीर रोग ठीक होता है नपुन सकता सफेद कनेर की 10 ग्राम जड़ को पीस कर 20 ग्राम वनस पती घी के साथ पका लें इस तैयार मलहम को अपने गुपतांगों पर सुबह शाम लगाने से नपुन सकता दूर होती है सफेद कनेर की जड़ की छाल को बारिक पीस कर भटकेया के रस के साथ पीस कर लेप बना लें इस लेप को 21 दिनों के अंतर पर गुपतांगों की सुपारी छोड़ कर बाकी गुपतांग पर लेप करने से नपुन सकता हत्म होती है इसके अलावा जोडों के दर्द में लाल कनेर के पत्तों को पीश कर तेल में मिला कर लेप बना लें और इस लेप को जोडों पर लगाएं इस लेप को सुबह शाम जोडों पर लगाने से दर्द में आराम मिलता है इसके अलावा धात रोग में सफेद कनेर के पत्तों का कारहा बना कर पीने से धात रोग एवं गर्मी से होने वाले रोग इत्यादी ठीक होता है अंड कोश की खुजली सफेद या लाल फूल वाली कनेर की जड़ को तेल में पकालें और इस तेल को अंड कोश की खुजली पर लगाएं इससे अंड कोश की खुजली दूर होती है और फोड़े फुन से भी मिट जाते हैं अंडकोश की सुजन सफेद कनेर के पत्ते को काजी के साथ पीसकर हलका गर्म करके अंडकोश पर बांधें इससे अंडकोश की सुजन दूर होती है दांतों के दर्द में सफेद कनेर की डाल से प्रती दिन दो बार दातुन करने से दांत का दर्द ठीक होता है और दांत मजबूत होते हैं बाल अगर आपके सफेद हो रहे हो तो सफेद और लाल कनेर के पत्तों को दूध में पीस कर सिर में लगाने से बालों का सफेद होना यानि कि पलित रोग कम होता है पीले रंग के फूल वाले कनेर का प्रियोग ज्यादा लाफकारी होता है इसमें इसके अलावा अगर आपके बाल गिर रहे हों तो कनेर की जड दंती एवं कड़वी तोरई को एक साथ पीस कर केले के रस एवं तेल के साथ पका लें इस तैयार लेप को सिर पर लगाने से बालों का गिरना बंद होता है अफिम की अगर आपको आदत लग गई है तो अफिम की आदत छोड़ाने के लिए 100 मिली ग्राम कनेर की जड को बारीक पीस कर चून बना लें इस चून को दो चम्मच की मातरा में दूद के साथ कुछ हपतों तक नियमित रूप से सिवन कराने से अफिम की लट छोटी जाती है इसके अलावा अगर आपको कुटा काट ले तो सफेद कनेर की जड की छाल का बारीक चून बना कर 60 मिली ग्राम की मातरा में चार चम्मच दूद में मिला कर दिन में दो बार एक हपते तक रोगी को पिलाएं इससे कुटे का जहर उतर जाता है अगर शरीर का कोई भी अंग स सूज गया हो तो लाल या सफेद फूल वाले कनेर के पत्तों का काढ़ा बना कर मालिश करें इससे सूजन में जल्दी आराम मिलता है सूजन और दर्द को दूर करने के लिए लाल या सफेद फूल वाले कनेर की जड को गाई के मुत्र में पीस कर लगाएं इसससे सूजन एवं दर्द ठीक होता है इसके आलावा अगर आप उपदंश यानि की सिफिलिस से परेशान हैं तो लाल फूल वाले कनेर की जड़ को पानी में घीस कर रोग ग्रस्त स्थान पर लगाने से लाव होता है इसके पत्तों का कारा बना कर घाव को धोना भी लावकारी होता है सफेद कनेर की जड़ को पानी में पिसकर उपदंश पर लगाने से घाव सुजन जलन एवं दर्द ठीक होता है कुष्ट रोगों में यानि की अगर आपको सफेद दाग है तो 200 ग्राम कनेर के पत्ते को एक बाल्टी पानी में उबाल लें और इस उबले हुए पानी से नहाए इससे कुष्ट रोग यानि की कोड के जखम समाप्त होते हैं सफेद या लाल फूल वाले कनेर की जड़ को पिसकर गाई के पिशाब में मिला कर कुष्ट यानि की कोड पर लगाने से आराम मिलता है सफेद कनेर के 100 गराम पत्ते को 2 लीटर पानी में उबाल लें जब यह मिला कर नहाएं प्रती दिन इस तरह पानी तयार करके कुछ महिनों तक नहाने से कुष्ट रोग ठीक होता है कनेर की जड़ की छाल का रस निकाल कर रोग गरस्त स्थान पर लगाने से कूड और अन्यत्वचा रोग समाप्त होते हैं कनेर के जड़ की छाल को पानी के साथ घ गाव हो गया हो तो कनेर के पत्तों को छाया में सुखा लें और इसका चुन बना कर जखम पर छिड़कें इससे जखम ठीक होता है कनेर के ताजे ताजे फूल की 50 ग्राम के मातरा को 100 ग्राम मीठे तेल में पीस कर कम से कम एक सब्ताह तक रख दें एक सब्ताह के बाद इसमें 200 200 ग्राम जैतून का तेल मिला कर एक अच्छा सा मिश्रन तयार करें। इस तेल की नियमित रूप से तीन बार मालिश करने से कामेंद्रिय पर उभरी हुई नस की कमजोरी दूर हो जाती है। इसके साथ पीठ और बधन दर्द को भी भारी रहत मिलती है। सफेद कनेर की पतियां छाया में सुखा कर महिन पीस लें। सिर में जिस भाग में दर्द हो रहा हो उधर के नथूने में उसमें से दो चावल के बराबर फूंक दें। इस क्रिया से नाक से खून पानी गिरेगा और धेर सारी छींके आकर आधा सीसी में आराम हो जाएगा। यानि कि आधे सर का दर्द दूर हो जाता है। माथे में बलगम या पानी रुख जाने से सिर दर्द होता है। उसमें भी इस क्रिया से लाब होता है। लाल कनेर के फूल और नाम मातर की अफिम दोनों को मिला कर पानी के साथ पीस कर गर्म करके मस्तक पर लेप करने से कुछ कनेर के पत्ते, गंधक, सरसों का तेल, मिटी का तेल इन सब का मरहम बना कर लगाने से दाद कुछें दिनों में साफ हो जाता है। पीडित हैं तो आँखों के रोग को दूर करने के लिए पीडे का नेर के पोधे की जड़ को सौफ और करंज के साथ मिला कर बारिक पिसकर एक लेप बनाएं। इस लेप को आँखों पर लगाने से पलकों की मुटाई जाला, फूली और नजला इत्यादी बिमारी ठीक हो जात इस पोधे का दातुन करने से अधिक लाब मिलता है, इसके साथ साथ कुछे का आपको लोस भी हो सकते हैं कनेर से अगर आप नहीं जानते हैं तो इसलिए हम आपको बता दें क्योंकि ये भी जानना बहत जरूरी है, कनेर एक प्रकार का जहर है जिसे खाने से फेफ़डों को नुकसान हो सकता है, इसके सिवन से हरिदय और श्वास की गति रुख सकते है, अतह इसके प्रयोग औशधी के रूप में करते समय बहत सावधानी रखनी चाहिए, क्योंकि इसका रस पीट में नहीं जाना चाहिए, अन्दर नहीं जाना चाहिए, अन्या था ये फायदे की जगा नुकसान कर सकता है, तो दोस्तों ये थी आज की हमारी जानकारी आप सभी के लिए, अगले एपिसोड में हम आप सभी के साथ जुड़ेंगे, एक और बहत ही महतोपून जानकारी को ले करके, तब तक के लिए धन्यवाद, नमस्कार दोस्तों.